हेलो दोस्तों, Assalamualaikum. आप देख रहे हो sanjir vlogs और मैं हूं sanjir Alam. उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Qatar की कुछ अपडेट आपके साथ शेयर करूंगा, जिसमें वज़ारत सेहत के तरफ से जो अपडेट आ रहा है हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से, अभी किन किन लोगों को वैक्सीन दी जा रही है उसकी उम्र, और साथ साथ बात करेंगे जो हमद मेडिकल कॉरपोरेशन है उसके तरफ से कुछ अपडेट किया गया है पार्किंग को लेकर के। और आगे बात करेंगे क्या Qatar में कंप्लीट lockdown लगने वाला है या नहीं, क्योंकि कुछ लोगों का कहना है फिर से lockdown लगा दिया जाए Qatar में। और कल से यानी एक अप्रैल से Qatar में क्या पेट्रोल का प्राइस रहने वाला है वो भी आपको बताऊंगा आगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हर बार की तरह इस बार भी जो लोग भी अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबा दे। जो लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है उन लोगों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। अभी जिन लोगों को Qatar ने चुना है वैक्सीन देने के लिए उनका एज अब है चालीस साल। चालीस साल से ऊपर जितने भी लोग Qatar में हैं, भले से वो कतरी हो या खारजी हो, किसी भी देश से उनका ताल्लुक़ हो उससे मतलब नहीं, उनका एज चालीस से ऊपर है, उन लोगों को वैक्सीन देना चालू हो गया, उन लोगों को वैक्सीन लगना चालू हो गया है। और दूसरे नंबर पे है जिन लोगों को कोई बीमारी है उन लोगों का एज से कोई ताल्लुक़ नहीं है, एज भले से उसका कुछ भी हो, बाईस हो पच्चीस हो, उन लोगों को बीमारी की वजह से वैक्सीन दिया जाता है। तीसरा जो है जो प्रोफेशनल है, जो लोग हेल्थ केयर में काम करते हैं या अदर जो मिनिस्ट्री में काम करते हैं या टीचर लोग हैं, इन लोगों को भी दिया जाता है। इनमें एज का कोई ताल्लुक नहीं है। जिन लोगों ने पहले से कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए अप्लाई कर रखा है उनका एज चालीस से ऊपर है, उन लोगों को तीन से चार हफ्ते के अंदर में वैक्सीन उन लोगों को दिया जाएगा। तो घबराने की कोई बात नहीं, आपको मैसेज के थ्रू आपको बुलाया जाएगा, आपको कहाँ पे आपके करीब पड़ता है हॉस्पिटल उसमें आपको दिया जाएगा। कल वज़ारत सेहत ने, हेल्थ मिनिस्ट्री ने एक ट्वीट किया जिसमें कहा, जिसमें जोर देकर कहा गया कि corona virus Covid nineteen vaccine सिर्फ उन लोगों को दी जाती है जिनके पास अपॉइंटमेंट हो या तो उसको मैसेज आया हो, उन लोगों को दिया जाता है। और जिनका जो एज है, उन जो चालीस अभी है उस एज के अंदर आ, ऊपर आते हैं तो उन लोगों को भी वैक्सीन दिया जा रहा है। कल के दिन में qncc जो वैक्सीनेशन सेंटर है वहाँ पे काफ़ी लोग जमा हो गए थे, जिसकी वजह से सोशल जो डिस्टेंस है इसका वहाँ पे पालन नहीं हुआ। इसके वजह से वज़ारत सेहत को ये मैस ये ट्वीट करना पड़ा, ये मैसेज सब तक पहुँचाना पड़ा। और इसमें कहा, आगे कहा गया है और कहा है जिन लोगों के पास कोई मैसेज नहीं आया प्लीज़ वो लोग जो वैक्सीनेशन सेंटर है वहाँ पर ना जाए, वहाँ पर जा कर के जो वैक्सीनेशन सेंटर में जो दखल होता है वो दखल ना दे। अगर आप वैक्सीन लेने में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप एम ओ पी एच के साइट वेबसाइट के ज़रिए से आप रजिस्ट्रेशन करवा लें ताकि आपको वैक्सीन दिया जा सके। वैक्सीन लेने के लिए जो नंबर दिया गया है वो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस नंबर पर कॉल्स कर सकते हैं। अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वीडियो देख करके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आपको स्क्रीन पर भी, भी वो वीडियो दिख रहा है, ऐसा वीडियो आपको मिलेगा जिसमें आपको रजिस्ट्रेशन करने का फुल बताया गया है और अकाउंट नहीं है तो वो भी बताया गया है। एच एम सी के तरफ से जो Hamad bin Khalifa medical city camp है उसके अंदर पार्किंग का नया पॉलिसी लेके आया गया है। ये एक अप्रैल 2021 से लागू हो जाएगा। यहाँ पर जो मरीज़ है उन लोगों के लिए और जो विजिटर है जैसे ड्राइवर लोग जाते हैं वहाँ पे जाके वेट करते हैं तो उन लोगों के लिए भी जो पहला तीन घंटा है वो फ्री रहेगा। उसके बाद अगर आप वहाँ पे रुकते हैं तो आपको पंद्रह रियाल लगेगा। उसके बाद आपको हर घंटा के हिसाब से पाँच पाँच रियाल पे करना होगा। अगर एक दिन की बात करें तो एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा सत्तर रियाल है। और दो कैटेगरी के लोगों को छूट दिया गया है, जिसमें पहला है केमोथेरेपी और दूसरा है डायलिसिस। इन दोनों कैटेगरी को पार्किंग में फ़ीस नहीं लगेगा। अगर वो तीन घंटे से ज़्यादा भी रहते हैं तो नहीं लगने वाला है। आगे बात कर लेते हैं, क्या कतर में फिर से lockdown होगा? आपको ये दो न्यूज़ आपके सामने मैं रख रहा हूँ, इसको सुनने के बाद आप डिसाइड कर सकते हैं हो सकता है या नहीं। आपको बता दें अभी हमद मेडिकल के जो चेयरमैन हैं अहमद अल मोहम्मद के हवाले से बताया गया है मुकम्मल lockdown पिछले साल जो गर्मी के मौसम में जहां सड़कें खाली थी और लोगों ने घर से काम किया था, वायरस के फैलाव को रोकने में बेहतरीन तरीका है, ये कह रहे हैं अहमद अल मोहम्मद। अल जज़ीरा खबर के मुताबिक वज़ारत सेहत के एक अधिकारी ने कहा है कि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मुल्क में मुकम्मल तौर पर lockdown का मुतालबा किया है। आगे अल मोहम्मद ने कहा है कि फरवरी के महीने में जो आईसीयू में जो लोग थे उनकी जो तादाद थी तिरपन थी, अभी जो उन लोगों की जो तादाद है तीन सौ से ज़्यादा हो चुका है। जो ये पहला लहर कतर में 2020 में आया था कोरोना का, उस टाइम में भी ये तादाद इतना नहीं पहुंचा था जितना तादाद अभी के वक्त पहुंच चुका है तीन सौ से ऊपर। पिछले साल दो सौ बीस ही था ये तादाद 2020 में, अभी ये तादाद 300 से ऊपर जा चुका है आईसीयू की। अगर जो अभी आप देख रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन के केस में अगर इजाफा ऐसा होता रहा तो आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर में आपको सुनने को मिलेगा कतर ने फिर से पूरा lockdown कर दिया, क्योंकि अगर ऐसे केस आता रहा तो lockdown लाजमी तौर पर कतर में लग जाएगा। तो दोस्तों आज की थी यही वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दे, अगर ना पसंद आए तो डिसलाइक कर दे। अगर पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबा दे। Thank you for watching.